आज तेलंग गाना के मुख्य मंत्री माननिय के चंद्रशेकर राव जी का मुंबई में आगमन हुआ है और मैं उनका यहाँ पर आदर्निय शरत पवार जी के निवास्थान पर हार दिक स्वागत करते हुए आदर्निय पवार साहब और राव साहब की पिछले एक देड़ गंचे से बातचीत यहाँ पर हो रही थी और इसके पूर्व राव साहब मानिय मुख्यमंत्री महुदय गुद्धव चाकरे जी को भी मिलकर आए हैं सवभाविक है कि दोनों नेताओं की जब मुलाकात यहां हुई है तो आपचारिकताओं को छोड़कर राजनितिक चर्चा पी जो देश की परिस्तिति या बाकी भी जो मसले हैं उनको लेकर दोनों नेताओं में चर्चा हुई है और मुख्य तोर से आगे जाते हुए सभी एक विचारधारा रखने वाले जो नेता हैं पक्ष है उन्होंने एक दूसरे के साथ मिल जुलकर और नजदीकी के साथ विचारों का आदान प्रदान करते हुए काम करना चाहिए और एक जुट्टा के साथ आज की परिष्टिती का मुकाबला करना चाहिए ये मुख्य तोर पर बात हुई है जिसमें आदर्णिय पवार साथ और केसी राव साथ की भी इसमें सहमती बनी हुई है मैं फिर से राव साथ का यहां मुंबई में पवार साथ के निवास्तान पर स्वागत करते हुए उनसे भी विनंति करूँगा कि वे अपने विचार रखे उसके पश्चाद अधनिय पवार साथ भी अपनी बात पो आपके सामने रखेंगे पहले तो महीं माननिय पवार जी का बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं उन्होंने कि वे तो अब दो अब दो कि एकि नहीं आफ सिक्स्टी नाइन में जो आजी वा था तब से लेके वे तो अब दो एकिले लाज बनने का मुद्धा सपल होने पर जैस प्रकार का समर्तन दिया उन्हों सपोर्ट किया हम पूरे बुजरुग है हमारे सीनियर नेता है हम आज उनसे सला मश्रब करने आए हैं कि देश ठीक से नहीं चल पा रहा है जिस दंग से हमको विकास करना चाहे है उस दंग से विकास नहीं हो पा रहा है कुछ चेंजेस 75 साल के आजादी के बाद संभावित रूप का विकास देश में हुआ है तो इसके वजह भी इसके कारण भी हमें डूमना चाहिए कुछ नहीं संकल्प के साथ नहीं आशा के साथ को नजया एजंडा ले करके सारा देश को साथ लेकर चलने का वक्त आ चुका है इसलिए पावार जी के साथ जो भी मेरे विचार के मैंने रखा है बहुत ही नेता है हमारे देश का काफी पहले उनका रिकार्ड भी है कि इंदुस्तान का सबसे पहले यंग चीफ मिनिस्टर थे उस समय से लेके आज तक सेवा में लगे हुए हैं तो उन्होंने मुझे आशिरवाद दिया है और बता दिये कि बिल्कुल काम करने का जरूरत है इस कि फ्रामती हो गई है ज्लसे ज्लन हम है अन्य लोगिशे तर्प पॉझ यह सब बात करेंगे इस भी मिल करके इकटबी कि भीその बैटेंगे होβु पवार जी के सब्र consistent यह सबरुदी एक हें बात करके गटर मिवह थो मेरतनी होगी जिल दना कहीं लोगों चलना चाहते हैं उन सारे लोगों को जूड़की काम को शुरू करेंगे इतना अच्प हुआ है जोगे हमको सुभी लोगों से बात्चीत करके एक रास्ता अच्छा निकालने का समय तो लगता ही है उसके बाद ही विश्थार रूप में हम देश के जंता के सामने एक जंदा पेश करेंगे हमारा कार्याचरन जो भी होगा वो सारे देश के सामने रखेंगे धन्यवाद हम हमेशा कोई भी दो रजाज मेशिक फार्चिकलों के खत्ता मीटे है तो हमारा साथ डिसकाचन हमेशा उल्तिकल आइफर होता है तो आज की मिटिंग अलग मुझी थी आज की मिटिंग इस तर से अलग थी तिया आज देश के सामने जो समस्या है चाहे अन्ना हो चाहे भूक वाजी हो चाहे किसानों के आस्माँ चाहो फूरे जेस्टे अलग यह दूशीची है इस्टे रास्ता निकरने के लिए हम जोगों जोगों बिलकर क्या करदा चाहिए आज यह हमारे जिम्म्रदारी समसे ज़्यादा इंफाउतन तर यह बाद पर यहाँ दिसक ज़्यादा नहीं किया इसी लिए कि देवलोफेंश इसी आज बड़े मद्दके है और खास तासूर चेलंग ने फूरे देश्वाद कहीं भी नहीं इस तर से कुछ कदम किसानों के वहाई के लिए जो उठाए है एक रास्ता चेलंग ने देश्वाद से को दिखा है और इस कि समसाची यहां आये इन समय से हमारी बात यह होगी देवलोफेंश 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 देवलोफ महर बना सकते हैं, तो वो महर बनाने के लिए कुछिश कजी चाहिए, और इसके जरें फिल बचेंगे, कहा बचना है, कम बचना है, यह तरह करेंगे, जो उनका सदा आएगा, जो उनकी सूचे ना आएगी, इसके हम सब लो उसी जगवफर मवदूत रहेंगे. Thank you. Thank you. Thank you. बचना वाशी जगवफर मवदूत रहेंगे.